बच्चे देश का भविष्य होते हैं। तो पूछा ताजमहल किसने बनाया था?
शाहजहां ने।
शाहजहां ने बनाया था। क्यों बनाया था?
अपनी बीवी की याद में।
अच्छा, उनकी वाइफ कौन थी?
मुमताज।
हमारे मुख्यमंत्री कौन है?
केजरीवाल।
केजरीवाल।
तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू।
बच्चे देश का भविष्य होते हैं। कहा जा रहा है कि शिक्षा जो है उसमें काफ़ी सुधार हुआ है। दिल्ली के जो एमसीडी के स्कूल थे उनमें भी काफ़ी सुधार हुआ है। बच्चे आज 14 फरवरी का दिन है और बच्चे यहाँ पे इंडिया गेट में मौजूद हैं। ये सारे MCD J block Mangolpuri school के बच्चे हैं जो कि यहाँ पे घूमने के लिए आए हैं। बच्चों का नॉलेज भी इस चीज़ से गेन होता है। आपको बता दें कि प्राइवेट और पब्लिक स्कूलों के अंदर मोस्टली बच्चों को ऐसे पिकनिक या इस जगह से अ, कहीं पे घुमाने के लिए ले जाने के लिए उनसे अच्छा खासा पैसा लिया जाता है। लेकिन सरकारी स्कूल, एमसीडी की स्कूल जो हैं उनमें ये बच्चे जो हैं आज घूमने आए हैं। इन बच्चों को भी मौका मिला है स्कूल से बाहर निकलकर कहीं कुछ चीज़ देखने का। फिलहाल तो ये बच्चे बाहर मुगल गार्डन देखने के लिए आए थे जो कि अभी अमृत उद्यान बन गया है। आपको बता दें अभी फिलहाल इंडिया गेट पे ये बच्चे लंच करने के लिए पहुंचे थे। तो जान लेते हैं इन्हीं बच्चों से, क्योंकि एक गुड़िया हमारे साथ थी। वो गुड़िया कहाँ है? सबसे पहले जो गुड़िया हमें मिली यहाँ पे खिलौने जो हैं यहाँ पे बेचे जा रहे थे, तो गुड़िया ताजमहल देख रही थी, तो उससे हमने बात करी। तो हाँ, ये रही वो गुड़िया। तो बेटा आप ताजमहल देख रहे थे, आपसे मेरी बात हुई, मैंने आपसे पूछा ताजमहल किसने बनाया था?
शाहजहां ने।
शाहजहां ने बनाया था। क्यों बनाया था?
अपनी बीवी की याद में।
अच्छा, उनकी वाइफ कौन थी? इनको पता है मुमताज।
मुमताज।
देखिए इनको ये पता है कि मुमताज। अच्छा चलो ठीक है। अ, यहाँ पे कौन कौन सी क्लास के बच्चे हैं? सिर्फ एक ही क्लास के बच्चे? सिर्फ फिफ्थ के? अच्छा, सब फिफ्थ के हैं। ओके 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 ठीक है। अ, हम खुद गैस करें, अ, इस हम इस गुड़िया को बुलाते हैं। ठीक है, ये गुड़िया यहाँ पे आई है। हमारे मुख्यमंत्री कौन है? नहीं पता। आपको पता है?
केजरीवाल।
केजरीवाल। देखिए इस बच्ची ने बोला, कोई बात नहीं, अगली बार आपको भी पता होगा। ठीक है, और लोगों से जानते हैं। अ, आप भी फिफ्थ में ही हो ना? अच्छा, प्रधानमंत्री कौन है?
प्रधानमंत्री मोदी जी।
मोदी जी। पूरा नाम क्या है मोदी जी का?
श्री नरेंद्र मोदी।
नरेंद्र मोदी। हाँ, नहीं बोला, बताओ।
श्री नरेंद्र मोदी जी।
नरेंद्र मोदी जी। पूरा नाम पता है किसी को?
Yes ma'am.
हाँ
Shri Narendra Modi.
हाँ, नरेंद्र दामोदर दास मोदी।
श्री श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी।
मोदी जी। अच्छा ओके ठीक है। वो अभी अभी उनकी माता जी जो है उनका देहांत हुआ था, तो उनका क्या नाम है?
नहीं पता है।
क्या नाम था उनका?
मेरे को नहीं पता।
नहीं पता। ठीक है, आपको पता है?
नहीं पता, कोई बात नहीं। तो ये बच्चे, हाँ बताओ बेटा।
आनंदीबेन।
आनंदी बेन, वो तो आनंदी बहन, आनंदी बहन उनकी टीचर, आपके अध्यापक ने बताया। तो स्कूल के टीचर्स जो हैं वो भी हमारे साथ हैं, उनसे जान लेते हैं। मैम, बच्चों को इतना अच्छा प्लेटफॉर्म देना, एमसीडी स्कूल जहां, अ, लोगों की सोच यही है कि सरकारी स्कूल में या एमसीडी के स्कूल में बच्चे पढ़ते नहीं हैं, Education नहीं है, क्या लगता है इन बच्चों की प्रतिभाओं को देख?
मैम, ये सिर्फ एक अ, बनाई गई जनसाधारण की सोच है कि सरकारी स्कूलों में पढ़ाई नहीं होती है।
हाँ, हाँ,
मैं तो जब से जॉब पे लगी हूँ, हम मेहनत करते हैं और ये बच्चों में मेहनत निखर के आती है।
हाँ,
हाँ, इनको वो सुविधाएं, इनको घर से वो सुविधाएं नहीं मिली है, पर हमारा डिपार्टमेंट इनको पूरी सुविधाएं देता है।
हाँ, हाँ,
इनको मिड डे मील मिलता है, इनको घूम, अ, घूमने के लिए साल में एक बार मिलता है, बुक्स मिलती हैं, किताबें मिलती हैं, कॉपियाँ मिलती हैं, स्टेशनरी मिलती है और साथ में ही जो बच्चे थोड़े से वीक होते हैं उनके लिए मिशन बुनियाद चलाया जाता है।
ठीक है, हाँ, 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 हाँ।
हाँ, ये, अ,
मिशन बुनियाद के तहत तो इनको क्या, अ, एक्स्ट्रा Education, क्या एक्स्ट्रा क्लासेस दी जाती हैं?
अ, जो बच्चे थोड़े से वीक होते हैं, मैं नहीं कहूँगी कि वो कहीं ना, मतलब उनको कुछ और अच्छा आता है, बट वो पढ़ाई में थोड़े से और बच्चों के साथ नहीं चल पाते, तो उनको एक्स्ट्रा क्लासेस उसी चीज़ की दी जाती है कि वो और बच्चों के साथ चल सके।
हाँ, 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 ठीक है, ठीक है, ठीक है।
हाँ।
और साथ में मैं आपको बता दूं एक चीज़ का और नॉलेज जो है, हालांकि बच्चे बहुत छोटे हैं, शायद उन्हें नहीं पता होगा, आज 14 फरवरी है और 14 फरवरी को, अ, कुछ हुआ था बेटा, आज से 4 साल पहले कुछ हुआ था, पता है?
नो।
नहीं है। चलिए मैं बता देती हूँ, फोर्टीन फेब को जो है पुलवामा अटैक हुआ था, जिसमें हमारे फौजी नौजवानों की शहादत हो गई थी। तो ब-, हम यहाँ पे आए थे, बच्चे यहाँ पे हैं, सभी को देशभक्ति गाना किसे आता है?
मुझे।
आता है? ठीक है, आप सुनाओ फिर।
हाँ।
हमारे भारतीय सेना के बहुत सारे 40 नौजवान जो हैं वो 4 साल पहले 2019 में शहीद हो गए थे पुलवामा में, पता है ना आपको?
हाँ।
उनके लिए कोई गाना डेडिकेट करो, उनको श्रद्धांजलि देने के लिए गाना गा दो।
तेरी मिट्टी में मिल जावा गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरे पतियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। तेरी नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू।
क्या बात है, बहुत बढ़िया। और बच्चे जब देशभक्ति के ऐसे कोई गाने गाते हैं तो उनमें अपने आप में ही एक उमंग, एक तरंग जो है वो जाग जाती है। इंडियन आर्मी में कौन-कौन जाएगा? सब बच्चे देखिए इंडियन आर्मी में जाएंगे, तो उसके लिए पढ़ना पड़ेगा ना?
Yes ma'am.
सब पढ़ेंगे?
Yes ma'am.
क्या बात है। आप लोगों को कैसी लगी हमारी ये कोशिश, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहिए Saugandh TV। आशा शर्मा, कैमरामैन रोहित के साथ, इंडिया गेट दिल्ली।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।